Hello friends, welcome to my YouTube channel Lipsacorner. आज मैं आपके साथ एक मल्टी कलर का बेबी स्वेटर शेयर कर रही हूँ। इस बेबी स्वेटर को मैंने मशीन के साथ बनाया हुआ है और इसको बनाने के लिए जो टोटल फंदे हैं वो मैंने 75 75 दोनों तरफ से डाले हुए हैं, मतलब 150 टोटल इसमें फंदे डाले हैं। और उसके बाद जो है सिंपल सा बॉर्डर इसमें बना दिया है। उसके बाद यहाँ तक 11 इंच इसको बनाया है। 11 इंच बनाने के बाद जो है इसका ये वाला पोर्शन और ये वाला पोर्शन नीडल में डाल दिया है। 35 फंदे एक साइड, 35 फंदे दूसरे साइड, और जो बीच में बचे हुए हैं फंदे वहाँ से मैंने दोनों तरफ से 3 2 1 करके मुंडा इसमें घटा लिया है। उसके बाद जो है 5 इंच इसको ऊपर तक बनाया है और इसका मुंडा बना लिया है। उसके बाद जो है अगला वाला पोर्शन भी इसमें भी 3 2 1 करके घटाई दी है। साथ ही इसमें जो है यहाँ पर वी शेप गला बनाया हुआ है, एक एक की घटाई देते हुए। और उसके बाद जो है इसके मैंने बाजू बनाए हुए हैं। बाजू में टोटल फंदे मैंने 40 डाले हैं और 40 फंदे डालने के बाद ऊपर की तरफ को हर पाँच पाँच सिलाई के बाद जो है एक एक फंदा दोनों साइड जो है वो बढ़ाया हुआ है। और इस तरह से ऊपर तक जो है टोटल
70 फंदे मैंने कर दिए हैं। और उसके बाद जो है 70 फंदे कंप्लीट होने के बाद यहाँ पे बाजू की घटाई दी है और बाजू को यहाँ स्टिच कर दिया है। तो इस तरह से ही दूसरी बाजू भी बनाई है। और बाजू जोड़ने के बाद और पूरी स्वेटर सिलने के बाद जो है इसमें पट्टी, बटन पट्टी भी हमने अलग से ही बनाई है, क्योंकि मशीन में बटन पट्टी भी अलग से ही बनती है। और हमारी ये स्वेटर इस तरह से बनकर तैयार हो गई है। तो उम्मीद करती हूँ कि आपको ये कलर कॉम्बिनेशन और स्वेटर पसंद आई होगी। और मेज़रमेंट इसका क्या है वो मैंने बता दिया है। ये एक साल के बेबी के लिए स्वेटर का मेज़रमेंट है। तो मेरी इसी तरह की वीडियोस देखने के लिए अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिए। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए। और मेरी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए नोटिफिकेशन बटन पर भी क्लिक कर दीजिए। और वीडियो में बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।